हेलो दोस्तों, जय Shri Krishna. My soul family, my viewers, my subscribers, आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। My soul family, my viewers, my subscriber, आज का जो वीडियो है ये आपके पार्टनर और आपकी करंट एनर्जी पर है, ठीक है। आप इसे पास्ट में भी ले सकते हो, ठीक है, प्रेजेंट में भी लो और फ्यूचर के लिए भी लो, ठीक है। ये तीनों आपको लेना है, पास्ट, फ्यूचर और प्रेजेंट में। ये एनर्जी पर ये वीडियो मैं बना रही हूँ, बट उससे पहले ये जो वीडियो बना रही हूँ सारे साइन के लोग देख सकते हैं। ये कलेक्टिव रीडिंग है, ये जनरल रीडिंग है, ठीक है। और ये सबसे बड़ी बात कि आपको यहाँ पे खुद को बैलेंस करना है, विश्वास रखना है, ज्यादा सोचना नहीं है, ओवर थिंकिंग नहीं करना है, क्योंकि ये मैं जो वीडियो बनाती हूँ ये प्रॉपर आप लोग को गाइड करने के लिए बनाती हूँ, ठीक है। इसमें करंट एनर्जी भी है, पास्ट भी है, फ्यूचर भी है, ठीक है। सारे साइन के लोग देख सकते हैं। आप मेल हो, फीमेल हो, मैरिड हो, अनमैरिड हो, कोई भी हो देख सकते हो। आप अपने क्रश के लिए देख सकते हो और <clears throat> खुद के पार्टनर के लिए भी देख सकते हो। आपका कोई क्रश है उसके लिए भी आप वीडियो देख सकते हो। तो यहाँ पे सबसे बड़ी बात, मैं ये वीडियो इसलिए बना रही हूँ ऐसा कि इसमें आपको प्रॉपर ढंग से गाइडेंस देना चाहती हूँ, ठीक है। सोलमेट जर्नी, ट्विन जर्नी में अगर आप हो, अगर आपको गाइडेंस नहीं मिल रही है तो मैं ये वीडियो इसलिए बनाती हूँ कि थोड़ी थोड़ी आपको गाइडेंस दे सकूँ कि आप कौन हो, आपको क्या करना चाहिए, ठीक है डियर। तो पहले मैं थोड़ा गाइडेंस दे दूंगी, फिर आपके पार्टनर और आपकी करंट, करंट एनर्जी बताऊंगी, पास्ट भी, फ्यूचर भी, प्रेजेंट भी, ठीक है डियर। तो चलिए डियर, आप दोनों की करंट एनर्जी क्या है और प्रेजेंट क्या है, प्रेजेंट में क्या है, फ्यूचर में क्या है और पास्ट में आपके साथ क्या हुआ था। तो मैं पहले हाँ आपको बता दूं कि देखिए डियर, जो ग्रहों की जो चाल होती है ना वो बदलती है, मौसम बदलता है, इंसान बदलते हैं, ठीक है। ये आपके लिए मैं बोल रही हूँ कि जैसे आपके लाइफ में आपके साथ कुछ भी हो रहा है या फिर आपको समझौता करना पड़ रहा है, मैं यहाँ बोलना चाहूंगी कि आपके खिलाफ कोई कुछ भी कर रहा है, धोखा दे रहा है, परेशान कर रहा है, इग्नोर कर रहा है या फिर आपको बदनाम कर रहा है, कोई भी बात हो, ठीक है। यहाँ पे जैसे लोग बदलते हैं, मौसम बदलता है, इंसान बदलते हैं, ग्रहों की चाल बदलती है। बस आप बदल जाइए, खुद को भी बदल दीजिए। वो कैसे? खुद को, यूनिवर्स को, गॉड को सरेंडर कर दीजिए। अगर आप दर्द पेन में हो, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, इसलिए मैं गाइडेंस आपको दे रही हूँ, ठीक है। आज मैं बात करूंगी ध्यान की, मेडिटेशन की, ठीक है। हमें ट्विन जर्नी में, सोलमेट जर्नी में है, ये स्पिरिचुअल जर्नी है, ज्ञान की जर्नी है, अपने आप को बैलेंस करने की जर्नी है, गॉड यूनिवर्स से मिलने की जर्नी है। आप अपने पार्टनर से क्यों मिले, क्यों सेपरेशन हुआ, आप इस बीच ध्यान में सब कुछ जानने लगते हो, खुद को बैलेंस करने लगते हो। तो मैं आज मेडिटेशन यानी ध्यान की बात करूँगी कि ध्यान करने से क्या होता है, क्योंकि जो आप ओवर थिंकिंग करते हो, डिप्रेशन में रहते हो, नींद नहीं आती है, बीमारियाँ होती है, परेशान होते हो, आप पार्टनर को चेस करते हो, कई तरह की परेशानियाँ और बीमारियाँ आती है, आप चारों तरफ़ से अकेलापन फील करते हो, तो ध्यान जो होता है, मेडिटेशन जो होता है, आपके मन को शांत रखता है, स्थिर रखता है, हमारे शरीर में स्थिरता प्रदान देती है। हज़ारों बीमारियाँ से हम लड़ सकते हैं, हम खूबसूरत बन सकते हैं, हम स्मार्ट बन सकते हैं। इससे शरीर में कई प्रकार की नई ऊर्जा का संचार होता है, ठीक है, और त्वचा खूबसूरत और सुंदर होता है, हम स्मार्ट लगने लगते हैं, ठीक है। ध्यान बहुत अच्छी भूमिका निभाता है हमारे लाइफ में, ठीक है। इस पर आप ज़रूर गौर करें, क्योंकि मैं बार बार बोलती हूँ मेडिटेशन करना है, इनर वर्क करना है, सेवन चक्र का मेडिटेशन करना है, इसलिए मैं ये आपको बता रही हूँ, अपने आप को शांत रखने के लिए, पीस रहने के लिए, कई बीमारियों से दूर रहने के लिए आपको मेडिटेशन यानी ध्यान करना ज़रूरी है, ठीक है। खुद को जानने के लिए, अंतर आत्मा से जुड़ने के लिए, ज्ञान प्राप्त करने के लिए, लाइफ में ग्रो करने के लिए, अबंडेंस पाने के लिए, नेम फेम पाने के लिए आपको अपने आप से जुड़ना है, यानी कि अंतरात्मा से। अंतरात्मा, अंतरात्मा यानी परमात्मा, परमात्मा से जब हम जुड़ते हैं तो अंतरात्मा ही से जुड़ते हैं, और वो है विश्वास, ठीक है। जब हम क्राउन चक्रा, जो हमारा क्राउन चक्रा होता है, हम क्यों क्राउन चक्रा से यूनिवर्स से मैसेज हमें मिलता है? क्योंकि मेडिटेशन ऐसी, ऐसा मतलब अंदर से आप मेडिटेशन करोगे, ऐसी ताकत आपको देता है मेडिटेशन कि आप हर चीज पा सकते हो, ठीक है। तो 10 से 15 मिनट जैसे आपके पास टाइम है आप इसे करें, ताकि आप डिप्रेशन से बाहर निकलें, सेपरेशन, एंजाइटी, बीमारियाँ सबको let go कर सकते हो आप। आप खूबसूरत दिख सकते हो, यंग दिख सकते हो, आपकी पर्सनालिटी में निखार आएगा, ठीक है। और आप ज्ञान, बहुत तरह की ज्ञान प्राप्त करोगे। अगर आपको सोल पर्पस नहीं मिल रहा है, ठीक है, सोल पर्पस नहीं मिल रहा है, जैसे आप मेडिटेशन करोगे, ध्यान लगाओगे, जैसे ही आपको एंजल्स, गॉड, यूनिवर्स की तरफ से मैसेज आना शुरू होगा, जैसे जैसे आपकी हीलिंग होगी, हीलिंग प्रोसेस चलेगी, वैसे वैसे आप हील होते जाओगे और लाइफ में आगे बढ़ते जाओगे। इसलिए ध्यान जरूर करें, ज्ञान प्राप्त करें, अपनी शक्तियों को जागरूक करें, तन मन हर तरह से आप अपने आप को काबू कर लोगे और लाइफ में सही डिसीजन ले पाओगे। तो ये वीडियो मैं आप लोगों को गाइडेंस के तौर पे बनाती हूँ, इसको इग्नोर मत करो। अगर आपको लाइफ में आगे बढ़ना है, कुछ कर कर दिखाना है, तो आपको ये काम करना होगा, ठीक है। सोलमेट जर्नी, ट्विन जर्नी, ये बहुत ओल्ड जर्नी है, हमारे पास्ट कनेक्शन है, तो हमें यूनिवर्स ने कुछ सोच समझ के इस थ्री दुनिया में हमें काउंटर पार्ट से मिलाया है, ठीक है? फिर सेपरेशन दिया, क्यों दिया? इसलिए दिया कि आपको जागरूक होना है, ठीक है? बस अपने सोल पर्पस की और जय बढ़िए, आपके पार्टनर डिवाइनिंग टाइम पर आपके लाइफ में आ जाएँगे, इसलिए उनको चेस ना करें, अपने ऊपर फोकस करें। तो डियर, वीडियो आपको अच्छी लगती है तो ज़रूर कमेंट में लिखिएगा, इस तरह की एनर्जी, गाइडेंस वाली एनर्जी मेरे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, ताकि मुझे भी आप लोग को मोटिवेट कर सकूँ, गाइडेंस दे सकूँ, क्योंकि सोलमेट जर्नी, ट्विन जर्नी की गाइडेंस देना बहुत ज़रूरी है। बस आप लोग सेपरेशन दर्द में रहोगे तो लाइफ यूँ ही बीत जाएँगे। कब आप सोल पर्पस पूरा करोगे, कब अपने लाइफ में आगे ग्रो करोगे, कब अपने अपने पार्टनर को मैनिफेस्ट करोगे। इसलिए ध्यान बहुत ज़रूरी है, लाइफ में आगे बढ़े, ठीक है? बहुत ही ज़रूरी है बेटा, ठीक है? आप लोग ज्ञान पाएँ, ग्रो करें, यही मेरी दिल से दुआ है। बस ये गाइडेंस को आप फॉलो करें, ठीक है डियर? अब चलिए मैं ये बोलना चाहूँगी, अब आपके और आपके पार्टनर की करेंट एनर्जी मैं देख रही हूँ कि पास्ट में कहीं ना कहीं आप बहुत दुखी रहे हो, आज भी दुखी हो, एक अकेलापन है, तन्हाई है, थका हुआ फील कर रहे हो, ऐसी एनर्जी आपकी दिख रही है, ठीक है? किसी चीज़ को लेके आप बहुत अंदर से दुखी हो और वो है कहीं ना कहीं responsibility, burden, pressure, family problems, या फिर आपके पार्टनर ने आपसे चीट किया, या फिर मूव ऑन कर दिया, या फिर नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन, इस वजह से कहीं ना कहीं आपके लाइफ में कुछ ना कुछ ब्लॉकेज आ रहे हैं जो कि आप बहुत ज्यादा परेशान हो, ठीक है? तो इस गाइडेंस को आप फॉलो करें, ठीक है? यहाँ पे मैं बताना चाहूँगी कि कुछ निगेटिव एनर्जी आपके आसपास है, ठीक है? निगेटिव थॉट्स भी हो सकते हैं, विचार में उतार चढ़ाव भी हो सकते हैं, आपके चक्रास ब्लॉक हो सकते हैं, यहाँ पे ये भी दिख रही है। आपके आसपास निगेटिव एनर्जियाँ बहुत है, वही वही निगेटिव थॉट्स आपके दिमाग में आते हैं जो आपको इस मेडिटेशन से दिमाग से आपको बाहर निकालना है, ठीक है? और यहाँ पे देखिए, यहाँ पार्टनर यहाँ पे दिख रहा है कि आप बहुत सोच रहे हो, ओवर थिंकिंग कर रहे हो, लेकिन ये आपसे कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है? मेंटली ये आपसे कनेक्टेड है, ये आपको मिस कर रहे हैं, याद कर रहे हैं, लेकिन आप पास्ट में बहुत ज्यादा उलझे हुए हैं, लेकिन प्रेजेंट में ये आपको जस्टिस देंगे। ये प्लानिंग आपके पर्सन की चल रही है, ठीक है? इसमें सोचने की बात नहीं है, अपने ऊपर बैलेंस की बात है। अगर इस वीडियो पे मेरे जो व्यूअर्स आए हैं तो हंड्रेड परसेंट इस वीडियो को आपने फॉलो किया है, अपने लाइफ में बहुत जल्द आप, आपकी ग्रोथ होती हुई दिखाई दे रही है। कुछ टॉक्सिक रिलेशनशिप है, आप निकलना चाहते हो, नहीं निकल पा रहे हो। मैरिज, आपकी लाइफ में आप मैरिड हो तो अपने लाइफ में परेशान हो, दिख हुई है, नहीं निकल पा रहे हो, वहाँ भी लड़ाई झगड़े फाइटिंग हो रहे हैं। आपके पार्टनर अपने लाइफ में भी परेशान है, ठीक है, दुखी है, परेशान है, हो सकता है इनके ऊपर बहुत बर्डन प्रेशर है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैरिड भी है, अनमैरिड भी है, फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी, पेरेंट्स भी हो सकते हैं, बच्चे भी हो सकते हैं, छोटे भाई बहन भी हो सकते हैं, ठीक है।
लेकिन ये आपको भुला नहीं पा रहे। अब क्यों नहीं आपसे क्लियर कमिटमेंट दे रहे हैं? क्योंकि आपकी पूरी तरह से प्रोसेस नहीं हुई है हीलिंग की। इसमें टाइम लगता है, वक्त लगता है, हमें एग्ज़ाम देना पड़ता है। साल में हर मंथ में कोई ना कोई एग्ज़ाम आता है। जैसे कि वन वन हुआ, इलेवन इलेवन पोर्टल हुआ, ट्वेल्व ट्वेल्व पोर्टल हुआ, ऐसे बहुत पोर्टल्स आते हैं, ठीक है? उस पर आपको एग्ज़ाम देना होता है। प्लीज़ इसको, इस वीडियो को ज़रूर फॉलो करें, इसे इग्नोर ना करें। अगर जो इस वीडियो को देख रहा है वो बहुत ही लकी होंगे और बहुत ज़्यादा अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। तो मैं यहाँ देख रही हूँ कि आप अंदर से दुखी हो, ठीक है? लेकिन मैं यहाँ देख ये भी रही हूँ कि मेरे कुछ व्यूअर्स को अब धीरे धीरे अंदर से वो पावर जाग रही है, आपकी ग्रोथ मैं देख रही हूँ, ठीक है? कुछ लोग बहुत स्टक है, बहुत परेशान है, कुछ लोग अब अपनी लाइफ में अपने आप को बैलेंस करने की तैयारी कर चुके हैं, ठीक है? लेकिन यहाँ एनर्जी उतार चढ़ाव की है, ठीक है? आपके पार्टनर अभी भी आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, बात करते हैं, स्पाइक करते हैं। वो इंसान जो भी आपके लाइफ में है, जो भी है या है अभी नहीं है, या फिर मूव ऑन कर दिया, बात कर रहा है, नहीं कर रहा है, लेकिन ये आपको सारी खुशियाँ देना चाहता है। लेकिन ब्लॉकेज क्यों आ रहे हैं? क्योंकि आपकी कर्मा क्लियर नहीं हुए हैं, ठीक है? ब्लॉकेज को हील करना है, कर्मा को हील करना है और लाइफ में आगे बढ़ना है, ठीक है? आप बहुत जल्द सिक्स मंथ वन ईयर्स के अंदर आप अपने गोल्स की ओर बढ़ोगे और डिवाइन टाइम पे आपकी परमानेंट रियूनियन होगी, मैरिज होगी, ये होगा डियर। बस आपको पेशेंस रखना है। ये जर्नी है पेशेंस का, लॉन्ग है, टफ है, पेनफुल जर्नी है, बट जो मिलता है तो खुशियाँ बेशुमार मिलती है और आप अपने आप को जान पाते हो, ठीक है? फिर जब आपकी ग्रोथ होती है, क्योंकि soulmate journey, twin journey, soulmate journey देखिए जरूर बहुत है, लेकिन ट्विन ट्विंस जो होते हैं वो रेयर हैं, ठीक है? सोलमेट हमारी लाइफ में बहुत आते हैं, लेकिन ट्विन रेयर होते हैं। ये आप हमेशा ध्यान रखना, अपने ऊपर फोकस है। देखिए डियर, मैं एक बात और बोलना चाहूँगी, क्या आप जिस रिलेशनशिप में हो, ठीक है, आप जिस रिलेशनशिप में हो, क्या आपके वो ट्विन हैं या आप जानते हो या कंफ्यूज हो? ये एक मेरे कुछ व्यूअर्स की एनर्जी है और ये जानना भी जरूरी है, ठीक है? बहुत सारे साइन मिलेंगे अगर आप ट्विन जर्नी में हो, सोलमेट जर्नी में, तो उस पर आपको फोकस रहना है। तो यहाँ पे आपके पर्सन अभी इस वक्त देखिए काम पर जरूर फोकस है, लेकिन ये ओवर थिंकिंग कर रहे हैं। ये बहुत जल्द आपसे कनेक्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। कुछ लोग का कॉल मैसेज आएगा डियर, मुझे ऐसा भी लग रहा है। कुछ लोग आपके पार्टनर आपसे बात करने वाले हैं, कॉन्टेक्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन कुछ लोग थोड़ा सा अभी ईगो दिख रहा है क्योंकि ब्लॉकेज है, कुछ कर्मा है, लेकिन कुछ के पर्सन आपके लाइफ में आ भी रहे हैं और जा भी रहे हैं, कांटेक्ट भी हो रहा है और आपसे बात भी कर रहे हैं, लेकिन वो खुलकर आपको डिसीजन नहीं दे रहे हैं क्योंकि उनकी फैमिली है और फैमिली को वो छोड़ नहीं सकते हैं। प्यार अनकंडीशनल है, वक्त आया नहीं है, टाइमिंग आई नहीं है। तो ये पर्सन अभी भी आपसे बात तो कर रहे हैं डियर, लेकिन खुलकर डिसीजन नहीं दे रहे हैं, ठीक है?
तो इनको एनर्जी चाहिए, मुझे ऐसा दिख रहा है। कुछ के पार्टनर बहुत ओवर थिंकिंग कर रहे हैं इस रिश्ते को लेकर, ठीक है? तो यहाँ पे मैं बता देती हूँ, इसलिए मैंने मेडिटेशन बताया कि यहाँ पे दो तीन तरह की एनर्जी है। आप अपनी अपनी एनर्जी को कैच करो, मैच करो, ठीक है? तो यहाँ पे आपके पर्सन आपको प्यार ऑफ़र करना चाहते हैं, एक नई शुरुआत चाहते हैं, ठीक है? लेकिन कुछ के लाइफ में मैं बहुत ब्लॉकेज देख रही हूँ, ठीक है? और कुछ लोग की नई शुरुआत हो रही है, बट जिसके पार्टनर अभी तक लाइफ में एंट्री नहीं कर रहे हैं, तो डियर मैंने जो गाइडेंस दे दिया, बस आप उस पर फोकस रहिए और कुछ दिन के अंदर आपको आपके पार्टनर की तरफ़ से हंड्रेड परसेंट आपको कॉल मैसेज रिसीव होगा। बट अपने आप को बैलेंस कीजिए, उनको चेस मत कीजिए, क्योंकि किसी के पार्टनर को फ़र्क पड़ तो रहा है लेकिन कहीं ना कहीं इग्नोर कर रहे हैं आपको, ठीक है? आपके घर में फाइटिंग भी चल रहा है मेंटली फिजिकली कहीं ना कहीं, अगर आप मैरिड हो या फिर आपके घर में फैमिली है, पेरेंट्स हैं, किसी वजह से मुझे लग रहा है कि आपके घर में भी कुछ ना कुछ फाइटिंग चल रही है, लेकिन आपके पार्टनर अपने लाइफ में काम पर बहुत ज्यादा फोकस है, ठीक है? क्योंकि इन, इनके साथ पास्ट में कुछ लॉस हुआ है, फाइनेंस जॉब को लेकर बहुत डिस्टर्ब रहे हैं, अब ये थोड़ी मेहनत करना चाहते हैं, ठीक है? और इस बीच उनकी आ, आपको उनकी जरूरत हो रही है, दोनों की जरूरत हो रही है, लेकिन ये अपने आप को मिच्योर बना रहे हैं, ठीक है? ये अपने आप को मिच्योर बना रहे हैं, एक्शन के मूड में है, क्योंकि अभी इस वक्त इनको ऐसा लग रहा है कि आपकी जरूरत है। पैशनेट हो रहे हैं, आपसे मिलना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, गलतफहमियों को दूर करना चाहते हैं, लेकिन उनकी तरफ आपसे मिलने की है, आपकी तरफ बढ़ने की, आपसे बात करने की है। कुछ के पर्सन आ रहे हैं, हीलिंग ले रहे हैं, एनर्जी ले रहे हैं, फिजिकल हो रहे हैं, फिर भी वो आपको खुलकर नहीं बोल रहे हैं। अभी भी जिसके पार्टनर आ रहे हैं, आप कुछ के पार्टनर आपके लाइफ में एंट्री करते हुए दिखाई दे रहे हैं, न्यू बिगिनिंग दिख रहा है, बट कुछ के पार्टनर बिल्कुल स्टक है, एक्शन के मूड में नहीं है। लेकिन आप जी अपने ऊपर काम करोगे, ये आपकी तरफ एक्शन लेंगे। कुछ लोग के पार्टनर आ रहे हैं, एनर्जी लेंगे, आपके करीब आएँगे, फिजिकल होना चाहेंगे और फिर अपनी एनर्जी लेंगे, लेकिन कुछ दिन बात तो होगी डियर, फिर ये चुप हो जाएँगे, क्योंकि आने वाले टाइम में फ्यूचर में देख रही हूँ आप झगड़े करने वाले हो। इस रिश्ते में आपको जस्टिस नहीं मिलेगा तो आप झगड़े करने वाले हो, फाइटिंग बढ़ेगी, दुनिया बनेगी, ब्लॉकेज आएगा और आप गुस्सा आपका बढ़ सकता है। इसलिए आज अभी से जो मैंने मेडिटेशन बोला, ट्विन जर्नी क्या होता है, मेडिटेशन क्या होता है, अगर आप आज इस वक्त से आप अपने ऊपर फोकस करना शुरू करोगे तो आप लाइफ में बहुत कुछ कर सकते हो, बैलेंस कर सकते हो, गुस्से को बैलेंस कर सकते हो, अपनी एनर्जी को बैलेंस कर सकते हो। आपके पार्टनर आते हैं, आप हंड्रेड परसेंट बैलेंस दे देते हो, एनर्जी दे देते हो, फिर आप दर्द पेन में रहते हो। इसको बैलेंस करना है, क्योंकि किसी के पार्टनर आ तो रहे हैं, फिर आपका दिल टूट सकता है।
ये इनके माइंड में है, आपसे मिलना है, बात करना है, एनर्जी लेना है, फिर ये कुछ दिन बात करेंगे, फिर नौ दो ग्यारह हो जाएँगे। लेकिन इस बीच फिर आपका गुस्सा बढ़ सकता है, आपकी मैरिज की कहीं बात हो सकती है, या फिर मैरिड हो तो फैमिली मेंबर या घर में झगड़े बढ़ सकते हैं, ठीक है। इसलिए बैलेंस कीजिए। जो गाइडेंस मिल रहा है यूनिवर्स एंजल्स की तरफ से मिल रहा है, स्पिरिट गाइड की तरफ से मिल रहा है, इसको आप जरूर फॉलो करें। अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपके माइंड में जरूर यूनिवर्स की तरफ से मैसेज आ रहा होगा, ठीक है। आप अपने ऊपर फोकस करें। तो डियर, यहाँ पे आप अगर ट्विंस ट्विन हो, सोलमेट जर्नी में हो, अगर आपको ऐसा लग रहा है तो आपको साइन भी मिल रहे होंगे। तो किसी के पार्टनर आ रहे हैं, किसी के पार्टनर बहुत ईगो है, झुकना नहीं चाहते हैं क्योंकि अभी भी वो कर्मा को क्लियर नहीं किए हैं, ब्लॉकेज नहीं हिल किए। किसी के अभी आप प्रोसेस में हो, हीलिंग प्रोसेस में हो, या फिर इनर वर्क कर रहे हो, टेलीपैथी कर रहे हो, मैसेज भेज रहे हो, तो ये पार्टनर आपकी तरफ बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं डियर, ठीक है। लेकिन आप जो चाहोगे कि ये आपको कमिटमेंट परमा दे, तो ये मुझे यहाँ एनर्जी नहीं दिख रही है, क्योंकि आएँगे, एनर्जी लेंगे, बात करेंगे, हीलिंग लेंगे, और कुछ आपका अपने ऊपर कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। यहाँ पे ये दिख रहा है, अगर ये एनर्जी लेकर जाते हो तो आने वाले टाइम में मैं फ्यूचर में आपको गुस्सा करते हुए दिखाई दे रही हूँ। कुछ लोग बैलेंस करते हुए दिखाई दे रहे हैं, गुस्सा में आ रहे हैं। तो आज अभी इसी वक्त से अपने आप को बैलेंस कीजिए, लाइफ में आगे बढ़िए। तो इस चीज को फॉलो कीजिए, क्योंकि मैं एक हीलर के साथ साथ एनर्जी चेक भी करती हूँ, टैरो कार्ड रीडर भी हूँ, स्पिरिचुअल हीलर भी हूँ, कोच भी हूँ, ट्विन जर्नी सोलमेट जर्नी की कोच भी हूँ। सही दिशा, सही शिक्षा, सही ज्ञान देना, आपके सोल पर्पस तक पहुंचाना, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाना, ये मेरा काम है डियर, ठीक है। तो अगर आप चाहते हो कि मुझे लाइफ में आगे बढ़ना है तो जरूर आगे बढ़ें, बहुत चेस मत करें, अपनी वैल्यू अपनी रिगार्ड करेंगे तो आपके लाइफ में बहुत खुशियां आएगी, आपकी वैल्यू बढ़ेगी तो पार्टनर आपकी तरफ बढ़ेंगे, ठीक है डियर। मैं साइन बता देती हूँ, यहाँ पे टॉरेस है, कैंसर है, Virgo, Libra, Gemini, Aries, Pisces, Capricorn, Sagittarius, ये साइन मुझे सब दिख रहे हैं, ठीक है। सारे साइन है, earth sign, fire sign, water sign, air sign. बस आप ओवर थिंकिंग नहीं करें, ठीक है, नहीं तो वो एनर्जी उनको पिक होगी। इसलिए मैं ये बना वीडियो बनाती हूँ कि आप लोग को थोड़ा थोड़ा गाइडेंस मैं देती रहूं, आप लोग समझते रहो और इस जर्नी के बारे में समझो कि आप कौन हो, क्या हो, क्या करना है, नहीं करना है, ठीक है, और लाइफ में आगे बढ़ते रहो डियर। चलिए, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबाइएगा डियर। और ये आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो मेरे कमेंट में जरूर लिखिएगा, ऐसा वीडियो मैं बीच बीच में बनाती रहूंगी, ठीक है। तो चलिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और ला, लाइफ में आगे बढ़ते रहिए, अपना कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाते रहिए। Thank you so much.